hii everyone, नमस्कार, सत श्री अकाल। Welcome back my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। और आज है शुक्रवार और टाइम है शाम का है, चार साढ़े चार बज चुके हैं। और मैं यहाँ पे अनार लगी थी बच्चों को देने, तो मैंने सोचा कि एक छोटा सा ट्रिक आपके साथ शेयर करती हूँ। और जैसे मैं ये अनार के बीज निकाल रही हूँ, ऐसे करने से बहुत इजी और बहुत जल्दी निकल आते हैं। और ये भी मैंने कहीं से देखा था, किसी जूस बार में देखा था मैंने ऐसे ट्रिक को, तो ऐसे ही भी मैं निकालती हूँ और बहुत ही जल्दी निकल आते हैं, बस एक दो बीज ही बचता है उसमें। तो फिर मैं इसको ऐसे ही करती हूँ हमेशा ही। और अनाज जो होता है काफ़ी हेल्दी होता है, इसमें कैल्शियम, प्रोटीन, विटामिन और आयरन भरपूर मात्रा में होता है। तो मैं इसको फिर बच्चों को दे देती हूँ, तो वो भी पसंद करते हैं, उनको भी अच्छा लगता है। तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं अभी एक जो है उसको निकाल के दे देती हूँ और हाफ़ हाफ़ कर रही हूँ दोनों को, एक जैसा दूँगी क्योंकि फिर बच्चे हैं, फिर वो बोलते हैं कि उसको कम दिया या मुझे कम दिया या ज़्यादा है। तो यहाँ पर मैं लेकर आई थी और बच्चे, मेरा बेटा जो है ना वो बहुत मस्ती के मूड में था इस टाइम पे, उसको पता नहीं था कि मम्मा आए हैं और वो अपनी ही मस्ती में लगा हुआ था। और यही कंबल लेके बस घूमता रहेगा। ये इसके छोटा, जब छोटा था ना तब का है ये कंबल, तो बस ये इसको लेके बस डांस करता रहेगा। गाने चल रहे हैं टीवी में, तो उसी के बस मस्ती के मूड में है पूरा वो। तो इस समय खैर वो पहले अनार खा लेंगे यहाँ बैठे बैठे, और मैं तो जाऊँगी किचन में और मैं बनाने वाली हूँ बर्फ़ी, और इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। I hope कि आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आएगी तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। और यहाँ पर मैं लगी हूँ बनाने बर्फ़ी, और उसके लिए मैं दूध ले रही हूँ। और दूध मैंने दो गिलास यहाँ पे डाल लिया है कढ़ाई में। और इसको अब जो है दूध को कंटिन्यू चलाते रहेंगे और फ्लेम इसका हम मीडियम टू हाई रखेंगे, ज़्यादा हाई नहीं रखना है। तो बस अच्छे से बॉयल आता रहे और इसकी जो साइड्स में जैसे दूध जैसे जमता रहता है तो उसको भी हमने उतारते रहना है साथ साथ में। और अब यहाँ पर जो दूध है थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है और मैंने इसमें करीबन दो ढाई चम्मच के करीब इसमें मलाई डाल दी है। ये फ्रेश मलाई है। तो अभी इसको अच्छे से पकाते रहेंगे और फ्लेम हमने मीडियम ही रखनी है, हाई बिल्कुल नहीं करनी है, अदरवाइज़ ये नीचे लग जाएगा, जल जाएगी ऐसे। तो अभी जो है अभी आप देख सकते हैं काफ़ी ये गाढ़े हो चुका है दूध।
और साइड्स में भी जो है ये लगा हुआ है, इसको भी मैंने साथ साथ में उतारती रही हूँ, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत जम ही जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो अभी मैं इसमें डाल दूँगी चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसको अच्छे से चलाते रहेंगे अब जब तक ये अच्छे से थिक ना हो जाए। और अभी यहाँ पे ये थिक हो गया है अच्छे से और अब मैं इसको निकाल लूँगी। और थाली को मैं पहले थोड़ा सा घी लगा लूँगी और उसके बाद सारा जो ये मिक्सचर बना है उसमें उसको मैं इसमें डाल दूँगी बर्फ़ी को। तो अच्छे से फ्लैट कर लेंगे ये चम्मच के साथ, बहुत अच्छे से फ्लैट हो जाता है ये। और अभी हम इसको रख देंगे करीबन रूम टेम्परेचर पर आने तक, ऐसे ही थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो फिर हम इसके जो पीसीस है वो काटेंगे। यहाँ पर अब जो है अभी थोड़ा रूम टेम्परेचर पर आ गया है, मैं हाथ लगाकर देख रही थी। और यहाँ पर आप देखिए काफ़ी जो घी है वो हाथों को लगता है, तो इट मीन के जो बर्फ़ी है वो हमारी बिल्कुल सही बनी है। तो अब मैंने यहाँ पर पीसीस जो हैं वो काट लिए हैं, वो मैं भूल गई, मैंने कैमरा ऑन नहीं किया था, उसके लिए सॉरी। तो अब जो पीस है मैंने काट लिए हैं और अब मैं उनको अलग-अलग कर रही हूँ। कई बार क्या हो जाता है ना कि फिर कैमरा मैंने सोचा था कि शायद ऑन है, लेकिन कैमरा ऑफ था, फिर जो कटिंग की वीडियो थी वो शूट नहीं हो पाई, तो इसलिए तो अब मैं यहाँ पे लगा दूँगी प्लेट में। और आप भी इसको ऐसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। और अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
और अगर आज का वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो please like करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें मेरी अपकमिंग वीडियोस के notification के लिए। तो मिलती हूँ किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।